जिनको खुजली की समस्या रहती है, दाद की समस्या रहती है, हमेशा कहीं ना कहीं खाज खुजली होती रहती है, तो आज इस वीडियो में इसका 100% सफल घरेलू इलाज बता रहा हूँ, नोट करके रख लीजिएगा। नमस्ते, मैं हूं sachin goyal और आपका स्वागत करता हूं ekunji चैनल पर। दाद खाज खुजली एक दूसरे से भी फैलती है क्योंकि ये एक संक्रामक बीमारी है। इसलिए अगर घर में किसी को दाद खाज खुजली है तो उसका तौलिया, कंघा, कपड़े या बिस्तर जैसी चीजें जब घर में और लोग भी यूज करते हैं तो घर में ये बीमारी और लोगों को भी होने लगती है। दाद खाज खुजली अक्सर fungal infection के कारण होती है, जो एक तरह की फफूंदी होती है। ये फफूंदी हमारी स्किन पर ज्यादा नमी वाली जगहों पर पैदा होती है, जैसे कि हमारे अंडरआर्म्स और जननांगों के आसपास का एरिया, फिर वहां से हमारी बॉडी के दूसरे हिस्सों तक फैल जाती है। अगर आपके घर में पेट एनिमल्स हैं और उनकी पूरी तरह से साफ सफाई नहीं होती है, टाइम टाइम पर उनको दी जाने वाली दवाइयों में चूक होती है, तो उनकी स्किन पर बहुत तेजी से दांत खाज खुजली वाली फफूंदी पैदा होती है और फिर उनसे ये बीमारी घर के लोगों में भी आ जाती है। दांत खाज खुजली वाली जगह पर अक्सर लाल चकत्ते पड़ जाते हैं, कभी-कभी उनमें दाने भी हो जाते हैं और अगर परेशानी ज्यादा बढ़ जाए तो उन दानों में पानी भी भरने लगता है, जो स्किन पर भयंकर घाव बनाने लगता है। इस स्थिति में आमतौर पर हमें महंगी क्रीम, तरह-तरह के लोशन और एंटीबायोटिक दवा की गोलियां खानी पड़ती हैं। इस सब में दो तीन हजार रुपए तो मिनटों में ही खर्च हो जाते हैं। जबकि दांत खाज खुजली की इस बीमारी को आप अपने घर में रखी हुई सिर्फ चार पांच रुपए की चीजों से ही बहुत आराम से चुटकी बजाते ही खुद ही ठीक कर सकते हैं। इसलिए आज मैं आपको दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम जड़ से खत्म करने वाला एक जबरदस्त कारगर घरेलू नुस्खा बता रहा हूं, तो चलिए इसे बनाते हैं। दांत खाज खुजली के लिए नुस्खा तैयार करने के लिए आपको चाहिए तुलसी के पत्ते, नींबू, नमक और नारियल का तेल। दोस्तों, तुलसी के 15-20 पत्ते लेकर आप उनको खरल में या पत्थर पर थोड़ा सा पानी मिलाते हुए पीस लीजिए ताकि तुलसी के पत्तों का पेस्ट बन जाए। तुलसी के पत्तों के इस पेस्ट में आपको आधा चम्मच नींबू का रस और एक चुटकी नमक डालकर अच्छी तरह से मिला लेना है। इस पेस्ट को आपको अपनी दांत खाज खुजली वाली जगह पर लगा लेना है। इसके ऊपर रुई लगाकर पट्टी बांध लेनी है और एक से दो घंटे के लिए इसे छोड़ देना है। फिर इसे खोलकर आपको धो लेना है। धोने के बाद आपको इस जगह पर नारियल का तेल लगा लेना है। दोस्तों, तुलसी, नींबू और नमक तीनों में ही भयंकर से भयंकर इन्फेक्शन और विष को खत्म करने की जबरदस्त ताकत होती है। जब ये तीनों मिल जाते हैं तो एक बेजोड़ नुस्खा तैयार हो जाता है जो लगाते ही तेजी से दांत खाज खुजली को ठीक करना चालू कर देता है। इससे एक दिन में ही दांत की खुजली खत्म हो जाती है। दांत अगर नया और छोटा सा है तो एक दो दिन में ही जड़ से खत्म हो जाता है। अगर दांत पुराना या बड़ा है तो ज्यादा से ज्यादा हफ्ते भर का टाइम लगता है, दांत ठीक हो जाता है। आप इस नुस्खे को यूज कीजिए और दांत खाज खुजली से हमेशा के लिए छुटकारा पाइए। दोस्तों, दांत खाज खुजली से बचे रहने के लिए कुछ छोटी-छोटी लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बातों का भी ध्यान रखें। अगर आपके घर में पेट एनिमल्स हैं तो उनकी साफ सफाई और टाइम से वैक्सीन और दवा देने का ध्यान रखिए। अपने खाने में विटामिन ई वाली चीजें जैसे कि ऑलिव ऑयल, सनफ्लावर ऑयल अखरोट, मसूर की दाल, पालक, बादाम और तिल जैसी चीजें शामिल कीजिए, क्योंकि ये दाद खाज खुजली वाली फफूंदी को खत्म करते हैं। बॉडी के जिन हिस्सों पर ज्यादा पसीना जमा होता है उन हिस्सों में रेगुलर साफ सफाई का पूरा ध्यान रखिए। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए ekunji चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।